Good afternoon everyone, welcome to Adda 24/7 IAS and Adda 24/7 PCS। दोस्तों, जैसा कि अभी तक आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि CSIR की तरफ से, CSIR की अगर बात की जाए तो केंद्र सरकार और केंद्र सरकार में भी जो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी है उसके अंडर काम करने वाली एक organization, तो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस के अंडर ये organization काम करती है और इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर पोस्ट आई है। एडमिनिस्ट्रेशन जैसे आपको पता है कि भाई ऑफिस का रख रखाव, file, documents, all of that. तो बेसिकली जो एक ऑफिस सेटअप होता है उसमें रख रखाव और वो सारी चीज़ें जो है वो उससे संबंधित ये पोस्ट है। एंड माइंड you कि नाम से ऐसा लग सकता है कि Section Officer, बट ये ये गजेटेड पोस्ट है, मतलब it is a gazetted post. Gazette level के जो ऑफिसर होते हैं ग्रुप बी में, उस लेवल की पोस्ट है। आपने देखा होगा कई बार जब आप फॉर्म्स भरते हैं तो वहाँ लिखा रहता है कि भाई अटेस्ट करवाइए डॉक्यूमेंट को, और वो अटेस्ट किससे कराइए, गजेटेड ऑफिसर लेवल के रैंक के ऑफिसर से कराइए, वो होता है ना। तो यहाँ पर आप एक गजेटेड रैंक के ऑफिसर की रैंक पर अचीव, मतलब वो अचीव कर पाएंगे, उस पायदान पर पहुंच पाएंगे। और कुल मिलाकर 444 कुल मिलाकर वैकेंसी है, 444 दोनों की मिलाकर, आप हमारे Section Officer और Assistant Section Officer दोनों की मिलाकर जो है 444 वैकेंसी है। अब फॉर्म तो ओपन हो चुका है, <clears throat> फॉर्म तो ये ओपन हो चुका है, और जो जो आप में से स्टूडेंट इसे फिल करना चाहें भाई आप लोग इसे फिल कर सकते हैं। Good afternoon, good afternoon, good afternoon बच्चे। फॉर्म ओपन हो चुका है, आप में से जो जो इसे फिल करना चाहें आप फिल कर सकते हैं। और मैं अपनी तरफ से ये सुझाव दूंगा, सलाह दूंगा कि भाई डेफिनेटली फॉर्म जो है, फॉर्म को डेफिनेटली फिल करो। देखिए क्यों, कई बार क्या होता है आप अपनी तैयारी में होते हैं और तैयारी का एक पीक होता है। मैं हमेशा ये मानता हूं कि बच्चा जब तैयारी में होता है तो उसकी तैयारी में क्या होता है, एक पीक लेवल आता है, मतलब जहां पर आप टॉप पर पहुंच रहे होते हैं, आपका परफॉर्मेंस, आपका प्रदर्शन ऊपर होता है, आपका कॉन्फिडेंस बहुत हाई होता है। ऐसे में जितने मौके हमें मिलते हैं हम उतने मौकों को अगर भुना सकें, हमें भुला लेना चाहिए। तो अगर आप तैयारी में हैं, आप पिछले कुछ महीनों से तैयारी कर रहे हैं, आपके जीएस के सब्जेक्ट, आपके सीसैट के सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आप तैयार कर चुके हैं, then definitely go for it, go for it. मतलब आप जाइए इस एग्जाम के लिए और अच्छा जो है आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा। तो 444 तो पोस्ट है, वैकेंसी है, बट क्या कुछ है, क्या एग्जाम का पैटर्न है, इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, कितनी चरण, कितनी स्टेजेस में एग्जाम होगा, क्या क्या चीज़ें आपको कवर करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको नहीं कवर करनी, एक बार इन सारी बातों पर एक बार इन सारी बातों पर नज़र मार लेते हैं कि भाई कट ऑफ कितनी जा सकती है, प्रीवियस ईयर कितनी गई थी, प्रिपरेशन कैसे करनी है, एग्जाम का पैटर्न क्या। तो एक बार मैं आपको notification दिखा देता हूँ। ये notification जो है CSIR की तरफ से ही रिलीज किया गया, Council of Science Scientific and Industrial Research, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जब आप यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पर कुछ डेट्स दी गई हैं, ये इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आपको याद रखनी है।
आठ बारह मतलब आठ दिसंबर, एट्थ ऑफ दिसंबर से फॉर्म ओपन हो गया है, फॉर्म फिल होना शुरू हो गया। तो फॉर्म ओपन है, फॉर्म को जरूर भर दीजिए, फॉर्म को फिल कर दीजिए, ठीक है। कब तक ये फॉर्म फिल होगा? बारह एक, बारह एक का मतलब क्या हो गया? बारह जनवरी तक ये फॉर्म जो है बेटा ये आपका फिल किया जाएगा। तो टाइम लंबा है, आठ दिसंबर से बारह जनवरी, लेकिन हम वेट क्यों करें? बहुत सारे बच्चों की आदत होती है वो वेट करते रहते हैं कि हाँ अभी तो फॉर्म आया है, भर देंगे, समय है, दिस एंड दैट. वो काम बिल्कुल मत कीजिएगा, फॉर्म को फिल कर दीजिए, फॉर्म को भर दीजिए, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं, यहां पर यह भी बताया गया है कि ये जो एग्जाम है, देखिए ये एग्जाम आपका दो स्टेजेस में है। यहां पर लिखा है ना स्टेज वन, अगर आप देखेंगे स्टेज वन एग्जामिनेशन, यहां पर दिया गया stage two examination. Stage one की टेंटेटिव डेट बताई गई है। टेंटेटिव का मतलब यह है कि कब हो सकता है, तो यहां पर यह बता दिया गया कि ये एग्जाम फरवरी में हो सकता है। तो फरवरी 2024 में ये एग्जाम का स्टेज वन टीयर वन हो सकता है। तो अब आप जो तैयारी करेंगे वो फरवरी के हिसाब से करेंगे। टाइम कितना बचा है? दिसंबर लगभग आधा निकल गया मान लो, बीस इक्कीस दिन दिसंबर के बचे, उसके बाद जनवरी के इकतीस दिन होंगे और फिर फरवरी आ जाएगा। फरवरी में नहीं पता कब होगा एग्जाम। अगर आप ये मान के भी चलिए फरवरी एंड में होगा, तब भी आपके पास लगभग ढाई महीने हैं तैयारी के लिए। ढाई महीने में बहुत कुछ तैयार करना होगा क्योंकि सिलेबस वास्ट है। एक बार सिलेबस का भी आइडिया ले लेते हैं। ये तो हो गया कब एग्जाम हो सकता है और इंपॉर्टेंट डेट्स। अब यहाँ पर जब आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर बताया गया कि भाई क्या कुछ पोस्ट है। तो देखिए सबसे पहले, सबसे पहले Section Officer एसओ, एसओ की पोस्ट अगर आप देखेंगे नंबर ऑफ पोस्ट 76 पोस्ट है। और जैसा मैंने कहा था गजेटेड रैंक का ऑफिसर बनेंगे आप, गजेटेड ऑफिसर है ग्रुप बी में। और जो आपका पे लेवल है बेस पे है सैंतालीस हजार छह सौ, जो बेस पे होती है लगभग लगभग उससे डबल ही आपकी Salary बन जाती है। तो एक लाख रुपए से ज्यादा की आपकी यहाँ पर Salary बन जाएगी Section Officer में। नीचे आ जाएंगे Assistant Section Officer, ठीक है, ये नॉन गजेटेड पोस्ट है ग्रुप बी में, लेकिन प्रमोशन से आप पहुंच जाएंगे अपना Section Officer तक। अब यहां पर भी लगभग पैंतालीस हजार रुपए आपकी ग्रेड पे है, ये मान लीजिए नब्बे पचानवे हजार रुपए Salary आपकी यहां पर भी बन जाएगी। क्योंकि इसके ऊपर क्या होता है ना बेटा, ये तो बेसिक पे है, बेसिक पे के ऊपर डीएनएस अलाउंस भी होता है, आपका एचआरए भी होता है, बहुत सारी चीजें और होती हैं, तो उससे ये Salary जो है और बढ़ जाती है, लगभग लगभग डबल हो जाती है। और दोनों में एज जो है वो थर्टी थ्री ईयर्स ही दी गई है। अब जब आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर पूरा ब्रेकअप बताया गया है कि भाई जो हमारे Section Officer हैं उसमें किस किस कम्युनिटी के लिए कितनी सीट्स हैं, किस किस के लिए रिजर्व की गई हैं, वो सब बताया गया। पूरा ब्रेक जो है यहाँ पर दिया गया है। और नीचे आ जाएंगे तो Assistant Section Officer है। Assistant Section Officer को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पूरा उसका ब्रेकअप दिया गया है कि कितनी वैकेंसी किसके लिए है। तो टोटल मिलाकर पूरे पद दिए गए 368 Assistant Section Officer की पोस्ट है और 76 जो है वो Section Officer की पोस्ट है, जो एक गजेटेड ऑफिसर है। अब जब आप यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो इन्होंने ये भी बताया है कि फॉर्म भरने के लिए कितना पैसा लगेगा। तो देखिए अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी से हैं अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं, इन तीनों कैटेगरी, जनरल में, ईडब्ल्यूएस में और ओबीसी में, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपके फॉर्म फिल करने के लगेंगे। <laughs> लेकिन अगर आप एक महिला हैं, if you are a women, या फिर आप S C S T community से आते हैं, या फिर person with benchmark disability, disability category से अगर आप आते हैं, या एक्स सर्विसमैन है, या CSIR डिपार्टमेंट में ही आप काम कर रहे हैं, तो उनके लिए कोई फीस नहीं है। तो इन कैटेगरी के एस्पिरेंट्स के लिए कोई फीस नहीं है, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उसके लिए फीस है, ठीक है। और नीचे की तरफ आ जाएंगे तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी दिया गया। हालांकि जो बेसिक एज बताई गई है वो थर्टी थ्री इयर्स बताई गई है, लेकिन थर्टी थ्री से ज़्यादा रिलैक्सेशन मिल जाएगा कुछ, कुछ केसेस में। अगर आप schedule caste, schedule tribe community से हैं तो आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन है। अगर आप ओबीसी कम्युनिटी से तो तीन साल का। मतलब अगर आप एससी एसटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आप इस पेपर को थर्टी एट ईयर्स तक भर पाएंगे। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से तो थर्टी सिक्स ईयर्स तक भर पाएंगे, ठीक है। ऐसे ही सब कैटेगरी के लिए कितना एज रिलैक्सेशन है वो भी यहाँ पर बता दिया गया है। तो पूरी गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन विलैक्सेशन सब कुछ दिया गया जो आपके लिए अच्छा होने वाला है। अब आ जाते हैं breakup of the examination syllabus and marks, कि भाई ये एग्जाम कितने नंबर का होने वाला है, क्या मार्क्स, वो सारी बातें। तो अगर मैं बात करता हूँ स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की, तो सबसे पहले आपका यहाँ पर पेपर वन है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको पेपर वन देना पड़ेगा। और ये जो अभी मैंने आपको बताया था कि कहा गया है कि फरवरी में पेपर हो सकता है, ये फरवरी में जो पेपर कहा जा रहा है वो पेपर वन ही है आपका, जो फरवरी में आपका हो सकता है। तो फरवरी में पेपर वन होने वाला है। पेपर वन में क्या क्या आएगा? पेपर वन में आएगा जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस वही हमारी polity, history, geography, science, current affairs, वही है जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस के हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, सौ सवाल आपके जनरल अवेयरनेस के आएंगे। हर क्वेश्चन वन मार्क का है, एक नंबर का है, ठीक है। हर क्वेश्चन वन मार्क का, एक नंबर का, और नेगेटिव भी है, पॉइंट थ्री थ्री नेगेटिव मार्क्स भी है। तो मतलब minus one third negative marking भी है। और जब किसी पेपर में नेगेटिव मार्किंग होती है तो आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ता है, बड़े अटेंटिव होके पेपर को अटेम्प्ट करना पड़ता है। तो ये उस टाइप का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। तो सौ सवाल आएंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, हर क्वेश्चन एक नंबर का होने वाला है। इसके बाद इसी पेपर का सेकंड पार्ट होगा जो है इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन। तो कुल मिलाकर पेपर वन में आपकी जनरल अवेयरनेस भी आ रही है, जीए भी आ रही है, और उसके साथ साथ इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन भी आ रही है। इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन के पचास क्वेश्चन आएंगे, फिफ्टी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप। यहां पर भी वो है, एक नंबर का क्वेश्चन है और नेगेटिव मार्किंग है। तो कुल मिलाकर पेपर हो गया आपका वन फिफ्टी मार्क्स का। सौ नंबर जनरल अवेयरनेस के होंगे, पचास नंबर इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन और लैंग्वेज वाले होंगे। टाइम दिया जाएगा दो घंटे, टू आवर्स ड्यूरेशन। तो ये जो पूरा पेपर है, पूरा पेपर डेढ़ सौ सवाल करने हैं आपको, और डेढ़ सौ सवाल के लिए आपको दो घंटे का समय जो है वो दिया जा रहा है। आप दो घंटे आप समझ सकते हैं, एक सौ बीस मिनट में डेढ़ सौ सवाल, हर सवाल के लिए एक मिनट भी नहीं है। एक्यूरेसी बहुत मैटर करने वाली है इस पेपर में, क्योंकि हर सवाल के लिए एक मिनट भी नहीं है। Accuracy is going to be very very important for this.
इसके बाद आपका पेपर टू होगा, पेपर टू होगा और फिर होगा आपका पेपर थ्री। पेपर टू अगर आप देखेंगे तो पेपर टू में फिर से जनरल इंटेलिजेंस आएगी आपकी, रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी आ जाएगी। तो यहाँ पर आप मान सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस में जनरल अवेयरनेस भी आएगी आपकी, इसके साथ साथ आपकी रीजनिंग भी आ रही है, मेंटल एबिलिटी, मैथ्स के क्वेश्चन भी आ जाएंगे आपके, क्वांट्स भी आ जाएगी, डेटा इंटरप्रिटेशन, वो सारा जो है इस पेपर में हो जाएगा। ये पेपर जो है ये 200 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे, इसमें 200 क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप। ये पेपर ढाई घंटे का होगा, 150 मिनट्स का। मार्क्स वही है हर क्वेश्चन के लिए एक नंबर, तो 200 मार्क। और उसके बाद है paper three English Hindi descriptive paper. Paper three जो है, पेपर थ्री यहां पर इंग्लिश और हिंदी दोनों दिया गया, तो आपका पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा, क्योंकि यहां पर notification में वो बताया गया इंग्लिश हिंदी स्लैश लगा के, तो ये पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। डिस्क्रिप्टिव पेपर है, डिस्क्रिप्टिव का मतलब होता है रिटन, तो यहां पर प्रेसे लिखवाएंगे आपसे, किसी गद्यांश का सार आपसे निबंध लिखवाएंगे एसे और एप्लीकेशन राइटिंग। तो ये जो है ये आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा, क्योंकि यहां पर ये बात साफ साफ मेंशन की गई है, ठीक है, साफ साफ। और उसके बाद है आपका इंटरव्यू, उसके बाद है आपका इंटरव्यू, ठीक है। और अगर आप Assistant Section Officer का फॉर्म भर रहे हैं तो उसके लिए कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होगा सौ मार्क्स का। तो जो हमारी Section Officer की वैकेंसी है उसके लिए ये सीपीटी नहीं है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। जो हमारी ASO की वैकेंसी है Assistant Section Officer, उसके लिए सीपीटी जो है वो दिया गया है। अब देख लीजिए यहां पर जो बच्चे बार बार ये पूछ रहे हैं इंग्लिश में होगा हिंदी में होगा, तो देखो paper one, paper two, paper three will be common and compulsory for all the post. All the papers will be bilingual, English Hindi except English language part of paper one. तो अगर आप यहां पर देखेंगे ये जितने भी पेपर है इंग्लिश हिंदी दोनों में होंगे, लेकिन पेपर वन में जो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट है, इंग्लिश लैंग्वेज वाला पार्ट है, ये केवल और केवल होगा आपका इंग्लिश में। इसके अलावा यहां पर दिया गया है कि भाई इंग्लिश और हिंदी दोनों में जो है वो होने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> समझ गए? तो भाई आपको फॉर्म जरूर भर देना चाहिए, मैं फिर बता रहा हूं फॉर्म जरूर भर दो। फॉर्म कैसे आप भर सकते हो मैं थोड़ा आपको उसका आइडिया भी दे देता हूं। आपको क्या करना है, आपको CSIR की वेबसाइट पर जाना है। ये देखो ये रहा C S I R dot R E S dot I N. तो अगर आप गूगल पर जाकर ये भी टाइप कर देंगे CSIR तो CSIR की वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। CSIR की वेबसाइट पर जब आप पहुंच जाते हैं बेटा, तो CSIR की वेबसाइट पे देखिए यहां पर साइड में एक कॉलम होता है जिस पर नोटिफिकेशंस चलती रहती है। यहां पर व्यू ऑल पर चले जाओ, व्यू ऑल पर आप चले जाओगे तो यहां पर देखो सेकंड नंबर पे है CSIR combined administrative service examination. यहां लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करो तो आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहां पर आपको पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन जैसे आपने देखा है ना किसी भी एग्जाम में अब आप फॉर्म फिल करने जाते हो तो पहले ओटीआर आता है, आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होता है, तो यहाँ पर भी आपको वो रजिस्ट्रेशन करना है। इसमें आप अपने मोबाइल नंबर के थ्रू भी रजिस्टर कर सकते हैं, ईमेल आईडी के थ्रू भी रजिस्टर कर सकते हैं। मैं ये कहूँगा ईमेल आईडी के थ्रू कोशिश करना, क्योंकि ईमेल आईडी से फ़ायदा क्या होता है, जो भी कम्युनिकेशन होता है, जो भी मैसेज हमारे पास आता है वो हमारे मेल पर अवेलेबल होता है, फिर वो मैसेज खोता नहीं है। तो फ्यूचर रेफरेंस के लिए ज़्यादा अच्छा है ईमेल का यूज़ कर लो, ठीक है। तो यहाँ ईमेल का यूज़ कर लेना, उसके थ्रू रजिस्टर कर लेना। जब आप रजिस्टर कर लोगे उसके बाद आप फॉर्म फिल कर पाओगे, ठीक है। फॉर्म फिल तभी हो पाएगा जब बेटा आप रजिस्टर कर लेते हैं। तो पहले रजिस्टर करना पड़ेगा। मैं फिर याद दिला दूं, कोशिश कीजिए कि फॉर्म जो है वो ईमेल आईडी का यूज करके फिल कीजिए। एग्जाम पटना में होगा बेटा, अभी यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं दिया गया। जब आप फॉर्म फिल करने जाएंगे वहाँ एग्जाम सेंटर्स दिए गए होंगे, उसमें आप चेक कर पाएंगे, ठीक है। जो बच्चे ये पूछ रहे थे कि इंग्लिश और हिंदी में होगा या नहीं, I hope I hope अब आपके दिमाग में बात क्लियर हो गई होगी कि ये एग्जाम जो है इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा। केवल पेपर वन का जो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट है वो केवल और केवल आपका किस में हो जाएगा, वो होगा इंग्लिश में। अदरवाइज सारे पेपर्स जो है वो इंग्लिश हिंदी दोनों में बाइलिंगुअल है, ठीक है। अब जो बच्चे बैचेस के लिए कह रहे हैं बैचेस की कॉस्ट कम करवा दीजिए, मैं पहले आपको बैचेस के बारे में बता देता हूँ। यार देखो क्या है कि आ, फीस का जो डिसीजन होता है वो तो मैनेजमेंट का होता है ना। अब जैसे फॉर्म है आपका, फॉर्म की फीस कितनी होगी ये तो सरकार निर्धारित करती है, सरकार डिसाइड करती है, मैं कौन होता हूँ वो करने वाला। कुछ इसी प्रकार से जो बैचेस होते हैं ना, ये भी आ, ये भी जो मैनेजमेंट है उसका डिसीजन होता है, तो हम नहीं वो कर सकते। मैं आपको बैचेस की इन्फॉर्मेशन ज़रूर दे देता हूँ। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बेटा। Educational qualification ग्रेजुएट, जो बच्चा पूछ रहा है educational qualification क्या चाहिए बेटा, ग्रेजुएशन चाहिए। आप सिंपल ग्रेजुएट हैं, आप 33 ईयर्स से नीचे हैं, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, टेंशन मत लो। तो ग्रेजुएट हो, 33 साल से कम एज है, अगर 33 से ज़्यादा भी है तो अगर रिजर्व कैटेगरी से आते हो तो वहां पर एज रिलैक्सेशन भी आपके लिए दिया गया। अब देखो जब आप अड्डा के platform पर आ जाओगे, गूगल पर जाकर टाइप करना, गूगल पर जाकर टाइप करना अड्डा 24/7, अड्डा का platform आ जाएगा। अड्डा के platform पे सबसे ऊपर ऑल कोर्सेज का ऑप्शन है। ऑल कोर्सेज में यहाँ यूपीएससी का ऑप्शन है और यूपीएससी में यहाँ पर अगर आप देखोगे ये रहा CSIR, ठीक है, Council for Scientific and Industrial Research. यहाँ पर जब आप आ जाओगे ये रहा बैच, यहाँ पर आपको बैच चमक जाएगा, बैच दिख जाएगा। इस बैच में ना केवल आपको क्लासेस मिलेंगी, कंटेंट भी मिल जाएगा तैयारी के लिए, इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल कराई जाएगी, क्योंकि सिर्फ पढ़ने से काम नहीं चलता, आपको पता ही है, पढ़ने के साथ साथ टेस्ट सीरीज जो है वो भी लगानी पड़ती है, तब जाके हमारी प्रिपरेशन स्ट्रांग होती है। तो यहाँ पर आपको बैच भी मिल जाएगा, बैच में लाइव क्लासेस भी होंगी, लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपके लिए अवेलेबल है। तो लाइव क्लासेस भी होंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस भी होंगी, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। एडमिशन लेना है, बाय नाउ पर जाओ, बाय नाउ पर जाओगे पेज ओपन अप हो जाएगा। यहाँ वो आपसे कूपन कोड मांगेगा, कूपन कोड में टाइप कर दीजिएगा वाई तीन सौ पैंसठ, Y three sixty five, Y तीन सौ पैंसठ, वाई थ्री सिक्सटी फाइव। जब आप टाइप कर देंगे तो इसकी कॉस्ट हो जाएगी चार हज़ार छः सौ रुपये के आसपास।
कोशिश कीजिए आप इसे अड्डा की एप्लीकेशन के थ्रू लीजिए, अड्डा की एप्लीकेशन पे फ्री कॉइन्स होते हैं, वो फ्री कॉइन्स भी लगा लीजिए। तो वाई तीन सौ पैंसठ, Y three sixty five apply कीजिए, इसके साथ साथ फ्री कॉइन्स मिलते हैं वो अप्लाई कर लीजिए। फ्री कॉइन्स आप अप्लाई कर लेंगे तो ये हो जाएगा लगभग चार हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास का, तो आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा। और बीस तारीख से बैच शुरू हो रहा है। सर मेरा थ्री थर्ड ईयर है, मैं लास्ट सेम है, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, क्या होता है कई फॉर्म्स में मेंशन नहीं किया जाता कि लास्ट ईयर वाले भर सकते हैं या नहीं भर सकते, but what I would advise, जो मैं आपको एडवाइस करूंगा, आप फॉर्म भर दो। अगर आपको लगता है फाइनल सेमेस्टर में हो और फाइनल एग्जाम होने से पहले, अभी तो भाई इसकी स्टेज वन होगी, पेपर वन होगा, उसके बाद इसकी स्टेज टू भी होगी, फिर पेपर थ्री भी देना है आपको, फिर इंटरव्यू की कॉल आएगी, तो उसमें टाइम लगेगा, टाइम लग जाएगा ना, तो आप भर दीजिए, ठीक है, आप डेफिनेटली फॉर्म भर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप अगर आप क्लियर कर लेते हैं भाई, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, यही तो कहा जाएगा कि भाई ये बच्चा जो है उस टाइम ग्रेजुएट नहीं था। लेकिन उसमें भी एक चीज़ होती है, अगर एजेंसी को ऐसा लगता है कि भाई बच्चा वेल क्वालिफाइड है तो वो अपने डिस्क्रिप्शन पर कई केसेस अलाउ कर देती है। तो मैं ये कहूँगा अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो और आपको लग रहा है सर नहीं मुझे फॉर्म फिल कर देना चाहिए, डेफिनेटली यार फॉर्म फिल कर दो। फॉर्म फिल करने में कुछ नहीं जाता, पहली बात तो याद रखना, आप फॉर्म फिल कर दो और जितने एग्जाम्स में आप बैठते हो उतना आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और अपने अपने, अपने आप को अपॉर्चुनिटी भी देते हो। So if you are a final year student, आपको लगता है इस एग्जाम की फाइनल स्टेज से पहले मेरी ग्रेजुएशन पूरी हो जाएगी, गो फॉर इट, ठीक है। और जो हमारे साथ जुड़ना चाहता है आप जुड़ सकते हैं, वाई थ्री सिक्सटी फाइव लगा के आप एडमिशन ले सकते हैं, कॉस्ट कम हो जाएगी, बैच में आपको एडमिशन मिल जाएगा। आ, बेटा आ, फ्री फ्री क्लासेस यूट्यूब पर, यूट्यूब पर फ्री क्लासेस आगे चल के प्लान की जाएंगी, अभी उसका कोई मतलब आइडिया नहीं है कि कब प्लान की जाए, किस तारीख से की जाए, बट मोस्ट प्रोबेबली आगे चल के हमारे जो पीसीएस के चैनल्स हैं उन पर ज़रूर प्लान की जाएंगी इसकी free classes. So I wish you all the best. Form भर दीजिएगा, लग के तैयारी कीजिएगा, सफलता आपको ज़रूर मिलनी चाहिए। थैंक यू, जय हिंद।